Bank of Baroda एक से बढ़कर एक क्रेडिट कार्ड ऑफर कर रहा है और लिमिट्स भी काफ़ी अच्छी है। जैसे कि मुझे जो क्रेडिट कार्ड मिला है उसकी लिमिट दो लाख रुपए से भी ज़्यादा है। Bank of Baroda credit card apply करने का complete process paperless है। आपको कहीं जाने की, डॉक्यूमेंट सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। ऑनलाइन आप अपने क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये एक शानदार मौका है बैंक ऑफ बड़ौदा का क्रेडिट कार्ड लेने का। सो इस वीडियो में मैं आपको bank of Baroda credit card apply करने का complete process दिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। Bank of Baroda credit card apply करने के लिए आपको इस पेज पर आना होगा। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें आप कुछ डिटेल्स फिल करेंगे, जैसे कि आप अपना टाइटल चूज करेंगे, अपना नेम डालेंगे, एक ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर डालेंगे, अपना पिन कोड डालेंगे। इसमें आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, नेशनलिटी में आप अपनी नेशनलिटी चूज करेंगे। इसके बाद टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और जनरेट ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। आपके पास एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा, ओ टी पी यहाँ डालकर वेरीफाई करेंगे। इसके बाद आपके सामने ये पेज आ जाएगा। इसमें आप अपना ऑक्यूपेशन चूज करेंगे। अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो आप सैलरीड चूज कर लेंगे और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड चूज कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप अपनी ग्रॉस एनुअल इनकम डालेंगे, यानी एक साल में आपकी जो टोटल इनकम है वो आप यहाँ पर डाल देंगे। नीचे आपको bank of Baroda co brand credit cards के ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि H P C L, I R C T C, Nainital bank, Snapdeal. अगर आप चाहें तो इनमें से कोई भी चूज कर सकते हैं, वरना आप ये ऑप्शन चूज करेंगे। I would like to go for a regular card. अगर आपके पास पहले से किसी और बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो इसको आप यस कर देंगे और यहाँ पर आप बैंक चूज कर लेंगे। आपके पास किस बैंक का क्रेडिट कार्ड है, उस कार्ड की लिमिट्स कितनी है वो आप यहाँ पर डाल देंगे। लेकिन अगर आपके पास किसी और बैंक का क्रेडिट कार्ड नहीं है तो इसको आप नो करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू। इसके बाद यहाँ पर आप अपना परमानेंट एड्रेस डालेंगे, तो जो एड्रेस आपके आधार कार्ड में है वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। नीचे आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट फोर नंबर्स डाल देने हैं, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। नीचे यहाँ पर आपको अपना करंट एड्रेस डाल देना है, जिस एड्रेस पर अभी आप रह रहे हैं। इसके बाद कंटिन्यू। इसके बाद आपको अपनी एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स देनी होगी, तो यहाँ पर आप अपनी कंपनी का या बिजनेस का नेम डालेंगे। यहाँ पर आप प्रोफेशन चूज करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप वर्क एड्रेस डालेंगे, जिस एड्रेस पर आप काम करते हैं वो एड्रेस आप यहाँ पर फिल कर दीजिए। इसके बाद कंटिन्यू एंड बूम, आपके सामने क्रेडिट कार्ड और उसकी लिमिट्स आ जाएगी कि आप कौन से क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल है और उसमें आपको कितनी लिमिट्स मिलेगी। जैसे कि मेरे केस में bank of Baroda easy pay credit card मुझे रिकमेंड किया गया है और इसकी लिमिट रहेगी दो लाख नौ हजार रुपए।
अगर आप चाहें तो क्रेडिट कार्ड को चेंज कर सकते हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसमें आपको काफी सारे क्रेडिट कार्ड्स मिल जाएंगे, लिमिट सेम रहेगी और क्रेडिट कार्ड आप अपनी मर्जी का चूज कर सकते हैं। जो भी क्रेडिट कार्ड आप यहाँ पर चूज करेंगे नीचे आपको उसकी डिटेल्स मिल जाएगी, जैसे कि इस क्रेडिट कार्ड की ज्वाइनिंग फीस कितनी है, एनुअल फीस कितनी है, वो आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा के मैक्सिमम क्रेडिट कार्ड्स आपको लाइफ टाइम फ्री मिल जाएंगे। फ्री कैसे मिलेंगे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि इस क्रेडिट कार्ड की ज्वाइनिंग फीस है फाइव हंड्रेड रुपीज, लेकिन अगर आप क्रेडिट कार्ड लेने के बाद सिक्सटी डेज में इस क्रेडिट कार्ड से सिक्स थाउजेंड रुपीज स्पेंड कर देते हैं तो ये five hundred rupees joining fees आपको वापस मिल जाएंगी। इसी तरह से इस क्रेडिट कार्ड की एनुअल फीस है फाइव हंड्रेड रुपीज, लेकिन अगर आप एक साल में इस क्रेडिट कार्ड से पैंतीस हजार रुपए खर्च कर देते हैं तो आपको अगले साल की कोई एनुअल फीस नहीं देनी होगी। तो ज्वाइनिंग फीस भी जीरो हो जाएगी और एनुअल फीस भी जीरो हो जाएगी। तो इस तरह से आपका credit card life time free हो जाएगा। इस क्रेडिट कार्ड में आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे वो आप यहाँ देख सकते हैं। अगर आप rupay credit card लेना चाहते हैं जिसको आप यू पी आई में भी यूज कर पाए तो आप ये वाला ले सकते हैं। इसकी फर्स्ट ईयर फीस है जीरो और एनुअल फीस भी अगर आप एक साल में पचास हजार रुपए स्पेंड कर लेते हैं तो वो भी जीरो हो जाएगी। तो ये क्रेडिट कार्ड भी आपको लाइफ टाइम फ्री मिल जाएगा। जैसे कि मुझे bank of Baroda easy pay credit card लेना है तो मैं इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लूंगा। इसके बाद कंफर्म करेंगे। कुछ एडिशनल डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल कर देनी है, जैसे कि आप अपना मैरिटल स्टेटस चूज करेंगे, अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चूज करेंगे, क्रेडिट कार्ड पर आपको क्या नेम चाहिए वो नेम आप यहाँ पर डाल देंगे। इसके बाद प्रोसीड। अगर आप चाहें तो एड ऑन कार्ड भी ले सकते हैं, इसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं देनी होगी, यानी आप अपने क्रेडिट कार्ड पर ही अपने किसी फैमिली मेंबर के लिए एक और क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं, उसका आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा। एड ऑन क्रेडिट कार्ड से जो भी वो पैसे खर्च करेगा उसका बिल भी आपके क्रेडिट कार्ड में ही आएगा। तो अगर आपको एड ऑन क्रेडिट कार्ड लेना है तो आप प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे। इसमें आप उस पर्सन की डिटेल्स फिल कर देंगे जिसके लिए आपको एड ऑन कार्ड लेना है, जैसे कि आप उसका नेम डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, पैन कार्ड नंबर डालेंगे। यहाँ पर आप नेम डाल देंगे, क्रेडिट कार्ड पर आपको क्या नेम चाहिए, और अगर आपको एड ऑन कार्ड नहीं लेना है तो इसको आप नो कर दीजिए। इसके बाद सबमिट एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ये पेज आ जाएगा, इसको आप नो कर देंगे। इसके बाद सबमिट। इसके बाद आपके सामने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे जाते हैं वो आपको अपलोड करने होंगे। इनकम प्रूफ सबको अपलोड नहीं करना होता है, क्योंकि मैंने एक और क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई किया था तो उसमें मुझे इनकम प्रूफ अपलोड नहीं करना पड़ा। अगर आपके सामने अपलोड का ऑप्शन आता है तब आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर मैं तीनों डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर देता हूँ। पहले मैं फोटो अपलोड करूंगा, आप यहाँ अपलोड पर क्लिक करेंगे, जहां पर भी फोटो रखा हुआ है उसको आप सिलेक्ट करेंगे और सबमिट कर देंगे। फोटो अपलोड हो चुका है। इसके बाद आपको करंट एड्रेस प्रूफ अपलोड करना होगा, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। आपके सामने एक लिस्ट आ जाएगी कि आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स करंट एड्रेस प्रूफ में अपलोड कर सकते हैं, जैसे कि आप अपने बैंक का स्टेटमेंट या पासबुक भी अपलोड कर सकते हैं, driving licence, voter I D card, passport, Aadhaar, कोई भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि मुझे आधार कार्ड अपलोड करना है तो मैं आधार सेलेक्ट कर लूंगा।
इसके बाद अपलोड पर क्लिक करेंगे। जहां पर भी डॉक्यूमेंट रखा हुआ है उसको सिलेक्ट करके सबमिट कर देंगे। आधार कार्ड अपलोड हो चुका है। इसके बाद हम इनकम प्रूफ अपलोड करेंगे, तो इनकम प्रूफ पर क्लिक करेंगे। इसमें हम I T R select कर लेंगे। जो भी आपने लास्ट I T R file किया है उसको आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। अपलोड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तीनों डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं। इसके बाद submit and proceed. File successfully upload हो चुकी है। इसके बाद आपके सामने टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाएगी, इनको आप एग्री करेंगे। ये है टर्म्स एंड कंडीशंस, इनको आप यहाँ पर रीड कर लीजिए। इसके बाद एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे। आधार ओ टी पी के थ्रू आपको अपनी एप्लीकेशन को ई साइन कर देना है, तो नाउ पर क्लिक करेंगे। आपके सामने कंप्लीट एप्लीकेशन आ जाएगी। जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं वो भी आप इसमें देख सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ से कंप्लीट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि मैं अपने रिकॉर्ड के लिए इसको डाउनलोड कर लेता हूं। इसके बाद ई साइन करने के लिए प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आएगा, आप प्रोसीड करेंगे। यहाँ पर आप आधार कंसेंट देंगे, साइन डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा एन एस डी एल पर ई साइन के लिए, तो आप यहाँ कंसेंट देंगे, अपना आधार कार्ड नंबर डालकर सेंड ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। ओ टी पी आपके आधार वाले नंबर पर सेंड किया जाएगा, यहाँ डालकर वेरीफाई करेंगे। डॉक्यूमेंट साइन हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद आपको एक सिंपल वीडियो के वाई सी करनी होगी। अगर आप नाउ पर क्लिक करेंगे तो अभी वीडियो के वाई सी स्टार्ट हो जाएगी। बैंक की तरफ से एक एजेंट वीडियो कॉल के थ्रू आपसे कनेक्ट करेगा। इसके बाद वो आपका पैन कार्ड देखेगा और आपसे कुछ नॉर्मल से क्वेश्चंस पूछेगा, तो आपकी वीडियो के वाई सी कंप्लीट हो जाएगी। अगर आपको वीडियो के वाई सी अभी नहीं करनी है तो आप बाद में भी कर सकते हैं। इसके लिए आप लेटर पर क्लिक करेंगे। अगर आपने वीडियो के वाई सी बाद में करने का ऑप्शन चूज किया था तो इस तरह से आपके पास एक ईमेल आ जाएगा, इसमें आपको एक यू आर एल मिल जाएगा। वीडियो के वाई सी आप मंडे टू सैटरडे साढ़े नौ बजे से लेकर रात नौ बजे तक किसी भी टाइम कर सकते हैं। सो इस तरह से आप bank of Baroda credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। I hope के वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।